नमस्कार मित्रों, जै मातादी, मातारानी की किर्पा से आप सभी का हम इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत करते हैं मत्रों, मनुस्य के जीवन में ग्रोहों के बदलने के अनुसार, मनुस्य का जीवन, मनुस्य का सुख, मनुस्य का दुख, मनुस्य के साररी कश्टों सथा, मनुस्य के मानसिक और सुख सान्ति के प्राप्ति ग्रोहों के अनुसार ही होती है ऐसे में भगवान की गृपा मनुस्य के जीवन में प्राप्त करना बहुत अच्छा होता है ऐसे में आज की इस विडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि कैसा रहने वाला है आपके लिए आने वाला समय बच्छों, आपके ग्रहों के इस्टितिया कैसी है? आपका समय, दिन्चरिया और आपका स्वास्त कैसा है? धन के इस्टितिया कैसी रहेंगी? बैपार के इस्टितिया कैसी रहेंगी? वैपार, वैविसाय, करियर और लव लाइफ में आपको कौन सी बड़ी सफलता मिलने वाली है भगवान स्रीहरी विश्णुजी की पूजा उपासन किस प्रकार से करके धन दोलत की प्राप्ति कर सकते हैं रुपय फैसे में प्रभुत्री कर सकते हैं और आप अपने सभी दुस्मनों को प्राजित कर सकते हैं धन की देवी माता लग्विजी की पूजा उपासन करके इस प्रकार से उनको प्रसन न करके आप अपने घर धन की देवी माता लग्विजी को बूला सकते हैं मित्रों आपको बताएंगे सारी जानकारी विष्थार से वीडियो को आखरित दीखेगा उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवस्य कर लें ताकि रोजाना रासिफल आपको समय से बिल सके और आप आने वाले दिनों को बहतर बना सकें तुमित्रों ग्रुम के चाल ये इसारा कर रही हैं कि आपके लिए आने वाले समय मिस्रित परणाम दायक रहेगा कई मामलों में आपको सफलता मिलेंगे आपके मेहनत से कारिब सिद्धी के प्राप्ति होंगे आपके सी धार्मिक क्यात्रा पर जाने की बात मना सकते हैं लेकिन आपके जीवन में इस समय पैसो को लेकर जो भी तंगिया चल रही हैं पैसो को लेकर जो भी आपकी अडचने आ रही हैं उन सभी से आपको चुटकारा मिलने वाला है बगवान स्रीहरी विसमुजी की किरपा से आपको एस्वरे की प्राप्ति होंगे धन के शितर में आपको सफलता मिलेंगी परिवारवालों का रिष्टेदारों का और सगे सबंदियों का आपको सहयूग दोने वाला है वह अब प्राप्त होने का इसारा दिख रहा है। इस समय सूरी के रासी प्रवर्दन होने की बिज़े से आपके कारिशित्र में मान सम्मान की प्राप्ती होंगी। घर वाले फ्रिवार वाले और समाध वाले आपके इज़त करने वाले हैं। आपके मान शम्मान में इज़त म बढ़ुत्री होने वाली हैं दोस्तों के साथ मुलाकात कर सकते हैं पुराने किसी मन मुटाव को दूर कर सकते हैं पुराने रिष्टेदारों के साथ मुलाकात कर सकते हैं करियर के दृष्टी से भी आज का दिन मजबूती के साथ आपका साथ देगा भागे का साथ होने की बिजनस करने वालों को भी सफलता मिलेंगी निजी जीवन में भी आपका इस समय पारिवारित तालमेल बनाने की जरूत रोहेंगी आप और आपके सही होगी दोनों आपका पूरा साथ देने वाले हैं लेकिन निजी जीवन में आपका तनाव रह सकता है लेकिन यह समय के साथ दूर होने वाला है मत्रों सावधान आगे की बातें रहस्मरी रहेंगी जो कि सिर्फ और सिर्फ आपको ही जानना, सुनना और समझना चाहिए इसलिए आगे की जानकारियों को आप पूरे ही कौर से सुने चंद्रमा रासी से दूसरे भाव में और आपकी रासी में राहो के उपसदी आज आपका मान सम्मान दिलवानी वाला है और ये आप के लिए तथा आपके परिवार के लिए सुब फल्तायक रहेगा आपकी मान सम्मन्न में पर्तिश्टा में वर्दी होंगी मित्रों अगर आप बेरोजगार ही वक हैं कई सालों से, कई महीनों से, कई दिनों से आप रोजगार की तलास कर रहे हैं या फिर आप अपना स्वेंग का रोजगार करने का विचार कर रहे हैं तो मित्रों रोजगार की शित्र में आपके किये गए प्रियास तो सारे के सारे फल आज आपको देनी वाले हैं कारिशित्र में भी आपको अच्छा कासा परिनाम की प्राप्ति होंगी आपके सी जौब या इंटर्व्यू को दिये हैं तो भी आज आज आपको अच्छे परिणामों की फ्राप्ति करवा सकते हैं आपके नौकरे लगवा सकते हैं और कारिश्यत्र में भी आपका मन लगा रहेगा आज आर्थिक तोर पर आपका दिन मजबूत रहेगा घर के जरूरी कामों में हाथ बटाने की कोशत करें कुम्बरासी वालों रुके वे काम भी आज आज आपके पूरे हो सकते हैं जिससे की आपको खुश्या मिलेंगे परिवार के बुद्रुगों के साथ आसरवाद लेकर कारे को करने का पूरा करें आपके सभी रुके पढ़े देवी देवताओं को परणाम करके और अपने सारे पुरवजों को याद करके वो परणाम करके घर से बाहर निकलें आपके सारे कारे पूरे होंगे और आरही सारी के सारी बाधाएं आपके जीवन में दूर होने वाली हैं कारिशत्र में भी आपको सफलता मिलने वाला है आर्थी तोर पर आज का दिन मजबूती के साथ रहने वाला है आप रुके वे कारे को भी पूरा होता हुआ आज देख सकोगे जिससे कि आपको कुशी के प्राप्ती होंगे प्रिवार के वुद्रकों के असरवाद से कारे पूरे होंगे आज आपका भागय और आपका नसीब दोनों साथ दिन निवाला है इसलिए अगर आप प्रोपर्टी डीलर हैं और कही निवेस करने का प्रणान बना रहे हैं तो आज के दिन आप यह फ्लान को पूरा कर सकते हैं और आप कहीं भी निवेस करने से पहले अच्छे से जानकार वेक्तियों से सलह लिकर ही कारे को करने की कुशिस करें ग्रहों के इसलिदियां आपके भागय को बदलेंगी और बिजनस में भी आपको लाव की प्राप्ति होंगी लेकिन बेवज़ा बाद भी बाहत में ना पड़ें बेवज़ा नए सत्रू को बनाने की कुशिस न करें बेवज़ा किसी के साथ बगजग या वेफजूल की बातों में अपना दिन जाया न करें आज के दिन आप अगर ऐसा करोगे तो बेवज़ा आपके सत्रू पैदा होंगे जिससे कि आपके तिताएं बढ़ेंगी इसलिए आपको साफधान रहने की जुरत होंगी आज आपके माता की स्वास्त में परिभरतन हो सकता है माता पिता के स्वास्त काफी अच्छा रहेगा और लंबे समय से अगर आप किसी विमारी से ग्रसित हैं तो उनसे भी आज आपको चुटकारा मिलने का कोई उपाय दिखेगा और आपके स्वास्त में पहरे से काफी ज़्यादा सुधार देखने को मिलेगा आज आप पे सेहत काफी अच्छी रहेंगे आज लेकिन ही काम जरूर आपको करना होगा आज आप गो माता को हर अचारा और आप रोटी जरूर खिलाएं आपके सभी विगड़े कारे बनेंगे कारिशत्र में भी आपको खुशी की प्राप्ति होंगी जीवनसाती के सहयोग से आप नई फ्रूपटी में निवेश कर सकते हैं आज रासी के स्वामी द्वादस भाव में रहेंगे जिसके कारण खर्शों में सीजी आएगी और मानसित तनाव भी बढ़ सकता है लेकिन ग्रहों के सुब सहयोग के वज़े से कारण आपका भागे भी आपको साथ देने वाला है और पिछले कई दिनों से जो काम रुक रहे थे उन कामों को पूरा कर सकोगे आज आपके प्राक्रम अबड़ोत्री होंगे कोट का चहरी से दुड़े मामलों में आपको सफलता मिलेगी जिससे आपका मन काफी प्रसन न रहेगा मित्रों अगर आप किसी भी काम को लेकर कोट का चहरी में काफी लंबे समय से फसे हुए थे काफी लंबे समय से आप किसी योजना को बना कर कार्य तो कर रहे थे लेकिन आपका किसी कारण से वो योजना सफल न हो रहा था तो उन्ह सभी योजनाओं को पूरा करपाने में आज आपका प्जादा सफल रहोगे कारीशत्र को लेकर भी आपके मन में अलग- alors सबाल उठते रहेंगे उन सभी कारे को पूरा कर सकोगे जो भी आज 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 आ कारिशित्र में काफी लाव होनी वाला है बैपार व्यवसाय और करियर को लिकर भी आपको बहत्रिन सफलता की प्राप्ती होंगी कारिशित्र में भी आपके लाव प्राप्त होंगे आपके सहयोगी आपका सहयोग करनी वाले हैं और विबिन्य प्रकार की प्रस्तितियों से आ आपको चुटकारा मिल लेवाला है। आपको लाव होगा आपके धन के छित्र में, मान समान के छित्र में बढ़ोत्री होंगी। जो लोग औविवाहित हैं। औविवाहितों के लिए भी आज का दिन बेहदी सुब रहेगा। क्योंकि औविवाहितों को विवाह के वहत्रिन प्रस्ताव मिलेंगे और यह प्रस्ताव आपके जीवन में सकल और स्वूरत साविद होगा। कार्शत्र को लेकर भी आपके सारे योजनाय सफल होंगी। आपके विभिन्दे प्रिकार के प्रसिज़एं में पसेवे सारे कारे भी आज आपके पूरे हपोने बाले हैं मत्रों आपको बताना चाहेंगे कि आज आप किसी गरीव को दान देने का प्रियास करें दान देने से आपके सभस्त परकार के समस्याओं से आपको चुटकारा मिलेगा और जिससे कि आपका नाम बहुत ही फैल ने बाला है नाम आपका गूंज ने बाला है और कारे को लेकर भी आपके सारे समन्दे भी काफिप प्रसनों होंगे मत्रों आज आपको बताना चाहेंगे कि आपके रासी के स्वामी छटे भाव में सनी और वरस्पति के साथ होंगे तथा चेंद्रमा एकादस सुभाव में रहेंगे जिसकी वज़ा से आप कठिन प्रस्थितियों से भी आसानी से बाहर निकल पाने में सफल होंगे और विरोधियों का पसीना भी आप छुड़वाने बाले हैं आप बेहदी ताकत पर बेहदी होंसियार और बेहदी फुर्तिवाद तरीके सिकारे को अंजाम देने वाले हैं आपका दिन बहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जैमा तादी अवस्ते लिखें आपका दिन सुभो मंगलकारी हो जैमा विंदू